वक्त की बड़ी खबर की करेंगे आपको बता दे चुनाफ से पहले कॉंग्रस को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रस के सो लोग बीजेपी में शामिल हुए हैं नेता कारिकरता बीजेपी में शामिल हो चुके आस्टा के सो कॉंग्रस नेता कारिकरता बीजेपी की सदसिता ग पंचायत शामिल है जनपत पंचायत सदसे सरपंच कॉंग्रस के पदाधिकारी इसके अलावा और तमाम बड़े नेता कारे करता जिन्होंने बीजेपी की सदसिता ग्रहेंड कर ली है तस्वीर आपके सामने चुनाफ से पहले बीजेपी ने कॉंग्रस को एक बड़ा जटका दिया है और कॉंग्रस के जो सो लोग हैं वो बीजेपी में शामिल हो गए एक्स्क्लूजिव तस्वीर इस वक्त आप बंसल नीउस पर देख रहे हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान प्रदेश अदक्ष वीडिश शर्मा की मौजूदगी में ये सदसिता ग्रहे क्वाजर ढग्रबर आ रहे हैं जो कि बीजेपी में शामिल हुए हैं 100 नेता कारेकरता जिन्होंने कं variation को एक बड़ा जटका दिया है चुनाफ से पहले हाला कि चुनाफ में अभी समय बाकी है लेकिन अब देखिए बीजेपी ने जटका दिया है कांग्रस को चुनाफ से प करवाई है और एक बड़ा जटका देते हुए सब भी तमाम सो नेता कारिकरता बीजेपी में शामल हो चुके हैं तो प्रदेश दक्षवीरी शर्मा स्रीम शिवराज सिंग चुहान की मौझूदगी में कॉंग्रस का हाथ छोड़ कर अब बीजेपी की सदसिता इन तमाम नेता कारिकरता उने ले ली है चलिए इसी खबर पर और भी ज़्यादा बातचीत के लिए सीधे रुक करते हैं एंग्जेकेटिव एडिटर मनुस सैनी जी का लाइव हमारे साथ चुड़े हुए हैं मनुस जी 2023 से पहले कॉंग्रस के लिए कितना बड़ा जटका इसे माना आस्टा के एक दो या तीन नहीं बलकि सौ से ज़्यादा नेता कारिकरता बीजेपी में शामल हो चुके हैं देखिए पिछली तफ़ा आस्टा से गोपाल इंजिनियर वहां चुनाओ लड़े थे कांग्रिस की तरफ से और बहुत अच्छा उनका प्रफार्मेंस रहा था हल का सामना करना पड़ाता वहां से कांग्रिस को पर बड़ी बात यह है कि गोपाल इंजिनियर के साथ करीब सो लोग जॉइन किया है जो कायर करता है और उनके समर्थ तक लोगों ने जॉइन किया है भारती जंता पार्टी को शिपराशिक चौहान मद्विदेश के मुकमंत् बीडी शर्मा प्रदेश अद्यक्ष ने जॉइन कराया है तो निश्चित रूप से 2023 चुनाओं के पहले कॉंग्रिस के लिए एक बड़ा जटका ही माना जाएगा और ऐसी तैयारिया है सूत्रों के वाले से ऐसी खबर है आपको याद होगा कुस दिन पहले बूपैन सिंग ने बंसनीज पर कहा था मंत्री ने कि कई ऐसे बिदायक है जो 6 से जादे ऐसे बिदायक है जो हमारे संपर्क में हैं तो क्या ये माना जाए कि 23 से पहले कुछ और बिदायक कुछ और लोग कॉंग्रिस को छोड़कर भारती जंता पार्टी जॉइन करेंगे क्योंकि लगाता इंजिनियर के साथ करीब 100 लोगों ने जॉइन किया जिसमें पूर जिलापंचा दक्ष है बाकी वरिष्ट कार करता है आश्टा के उन्होंने जॉइन किया और गोपाल इंजिनियर का अच्छा दबदबा उस छेत में माना जाता है कापी पड़े लेके व्यक्ति रहे हैं प जमपर्क में वीडी शर्मा ने भी आज कहा जब हमारी उनसे बात हुई थी कि कई और खबरें आपको देखने को मिलेगी तो निश्चित रूप से 23 से पहले कांग्रेस को बड़ा जटका है जया बलकुल मनोच जी लेकिन जैसा कि आपने जिक्र किया और मंत्री बुपेंद बात ने भी बात कही ती कि बीजेपी के भी कई विधायक कॉंग्रस में आना चाहते हैं लेकिन शुरुआत देखिए बीजेपी ने कर दी है और कॉंग्रस के लिए बड़ा जटका कैसे उबरेगी कॉंग्रस इससे देखिए जाहिर सी बात है कि जहां सत्ता है और लगातार सत्ता में भारती जनता पार्टी बनी हुई बीच के अज़ी 17-18 महिने छोड़ दिया जाए तो लोगों का भी ये प्रियास होता है और बैसे भी अभी उत्तर पिदेश की चुनाओ हुए तो बीजेपी का माहुल त कि एक मैसिज जाता रहे लगातार कॉंग्रिस की तरफ से कि किस तरह कॉंग्रिस तयार है और 2018 की तरह चुनाओ लड़ेगी लेकिन सायद ये मैसिज देपाने में नाकाम दिखाई दे रही है कॉंग्रिस और भारती जनता पार्टी ने उसका फायदा ले लिया बैसे भी इसा होता है उसका प्रभाव दिखाई देता है और बीजेपी की यही तैयारी की 23 से पहले दीरे-दीरे करकर ऐसे कुछ जटके कॉंग्रिस को देते रहे और कॉंग्रिस के कारकरताओं को बता पाने में सफल हो जाए कि बले 18 में जो भी हो गया था पर 23 में ऐसा नहीं होगा भारती जनता पार्टी पूरी तैयारी के साथ चुनाओ लड़ेगी और जो लोग आना चायते सत्ता मतलब सत्ता का सपना ही दिखाना चायते कि सत्ता में फिर बापसी होगी भारती जनता पार्टी के जाहर सी बात है जया लोग उसी तरब जाते कारकरता उसी तरब जाते ज पॉलूग ज्वाइन कर रहे हैं और जैसी चर्चा है आने वाले दिनों में कुछ और बड़े जटके कांग्रेस को लग सकते हैं तो निश्चीत रूप से सोचना कांग्रेस को ही पड़ेगा बल्कुल कांग्रेस इससे कैसे पार पाप आएगी कैसे उभरेगी ये भी देखने कॉंग्रेस में आना चाहते हैं लेकिन शुरुवात तो देखिए बीजेपी ने कर दी आस्टा के सौ से ज्यादा कांग्रेस के नेता कारिकरता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं और चलने वाला राश्पता महत्मा गांदी के पच्चनों पर चलने वाला और यहां यह गोपाल के जाने से कोई पर नी पड़ने वाला दस गोपाल आके पर जोइन कर लेंगे ठीक है यह कॉंग्रेस का कहना है हमारे साथ बीजेपी से उमेश शर्माजी भी जुड़े को प्रेरित करती है और प्रोस्ताहिद भी करती है और हम चाहते हैं कि साथ मानन्द में इसाथ मुड़ता में कांग्रेस परची डूबी रहे जया जी गंधीर बात यह है कि अगर कोई भी राजिनेतिक डल का लंबे समय तक काम करने वाला कारिकरता आपमें डल का अपने साथियों के साथ भारती जत्ता पाइटिक परिवार में आज जो सम्मुलित हो रहे हैं आस्टा के लोग प्रियनेता आधरणी इंजिनियर गुपाल सिंग जी पहन कुष्णा जी अब गुपाल कुष्णा को तो बात पर मेरा आगा चाहिए उनका कांग्रेस पर चाह के साथ आए हुए हमारे सभी बंदलते गान आधर नहीं पतादीकारी करन और उनके साथ पताए हुए सभी कारी करता पहनो और ठाई हो अभी मेरे उत्पोधन के बाद अध्यक्री का उत्पोधन होगा मैं चुकि सिंगापुर के कॉंसलेट जनरल सबेरत तीन बजे का समच् और बिलेश से कोई मेहमान आता है तो उसको तिजान की करमाने चाहिए वो यहां अंदर बेटे हुए है तो मैं संचिप्त बोलके फिर जाओंगा लेकिन अध्यक्ष जी आपका मारे परसंद करेंगे उसके बाद आपके बोजन की विवस्ता है और फिर जाते समय में जब य तो मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान को आप सुन रहे थे आपको बता दे सीम हाउस में उन्होंने बीजेपी की सदस्ता ग्रहन करवाई है सो लोग जो बीजेपी में श्रामिल हुए हालकि थोड़ा सा व्यस्त शेड्यूल मुख्यमंत्री का और यही जिकर उन्होंने किया है कि कोई विदेशी महमान जो उनका इंतजार कर रहे हैं उनसे वुलाकात करनी है आलकि बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं जह हमें लगता है कि कॉण्ग्रिस के लिए बड़ा जटका लेकिन शायर सुदेश शर्मा जी और कॉंग्रिस का इमानना है कि ऐसे दस गोपाल इंजीनियर कॉंग्रिस में शामिल हो सकते हैं तो खुदका मोरल बढ़ाने की कोशिश कॉशिश कर रही है। देखिए कॉंग्रिस तो यही कहेगी कि अब जो जाने वाले उनको रोक नहीं पाई कॉंग्रिस तो जाहिर सी बात है कि ये कॉंग्रिस को बिचार जरूर करना पड़ेगा लेकिन यदि आप ऐसे कहते हैं कि दस लोग और जा सकते हैं तो ये मुझे लगता है इसमें कहीं कर रहे हैं उनके संथ क्रश्णा जी ने भी किया जैसा मुकमंत्री जी बता रहे थे और सो से जादे कार्करता जोइन कर रहे हैं ऐसे दोर में जब 2023 के चुनाओं सामने दिखाई दे रहे हैं हाला कि अभी करीब साल है 16-17 मैंने चुनाओं में बाकी है पर उससे पहले एक ब लेकिन जरूर सोचना पड़ेगा कॉंग्रिस को ये स्वधिय सर्माजी जो कह रहे थे वो उनका अपना बिचार है पार्टी का बिचार है कि ऐसे कई लोग चल जाए पर कॉंग्रिस से कितने लोग चले गए आपने देखा पहले 28 सीट है खाली हो गई और लगातार जोतर द साथ आपने भारती जंदा पार्टी की सदस्टाग्रेंट की है उस बिच्वास को हम कभी फूटने नहीं देंगे और इंजित नहीं होने देंगे नंकि हम लोग जो कहते हैं वो हम लोग कहते हैं इसके आप सब का इस परिवार का स्टागत अन्द्यक जी का उतार होगा मैं मैं जब जाओंगा तो कोई नहीं पूछेगा और मैंने कहा कि मैं जाते समय फिर जवाब भोजन कर रहे होंगे तो फिर यासे मिलते पर जाओंगा क्यूंकि विदेस ही महमान है और अपने देर से पहुंचे तो फिर उठाएंगे ये इंडिये टाइम बादे टाइम पे नह है इसलिए इसलिए भी 15 मिरिट लेट हो गाए तो आप सब पैठेंगे मैं प्रदेश अध्यक जी और नहीं भूजना है मैं सीधे प्रदेश अध्यकी शागरा करता हूं कि वो आपको संपोजित करें और मैं बात में लोटके आरा हूंगे 15 मिरिट उन से मिलना होगा मुझे इसलिए इसलिए तब तक प्रदेश अध्यकी का बुद्बोदन होगा धने बात में लोटके आपको बता दें कि सो लोग बीजेपी में सामिल हूए हैं आसा कि सो कॉंग्रस नेता गुपाल इंजीनियर उनके समर्थक नेता कारिकरता बीजेपी में सामिल हो चुके हैं और इन्ही कारिकरताओं को मुख्यमंद्री संबोधित कर रहे थी जुनाव से पहले कॉंग्रस को एक बड़ा जटका बीजेपी ने दिया है तो हालकि कॉंग्रस अब इससे कैसे उबरेगी ये देखने बाली बात होगी लेकिन शुरात हो चुकी है 2023 इलेक्शन से पहले एक हमारे साथ महमान जुड़े थे आपका बहुत धनिवाद मनुजी भी हमारे साथ जुड़े थे आप दोनों का भी बहुत शुक्तिया सर तमाम जानकारी तमाम बाचीत के लिए